और
सर चाइना के आगे कैसे निकलेंगे ये? चाइना के साथ तो इन्होंने आपको पता है मोटरवेज भी दी हुई है, बिल्डिंग तक गिरवी है, सब कुछ एयरपोर्ट्स उनके पास है, उनसे कैसे निकल सकते हैं? साथ साथ हम बलूचिस्तान को अगर देखें, ग्वादर में बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है।
छह छह सौ अरब रुपया इन्होंने इकट्ठा आईएमएफ के लिए करना है। ये वही आईएमएफ है जहां इस वक्त गीता गोपीनाथ जो है वो डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बन चुकी है आईएमएफ की। अमेरिका जब भी देता है एड देता है, ग्रांट देता है। चाइना जब भी देता है कर्जा देता है और ऐसी टर्म्स पे देता है जो आप अपनी आवाम को नहीं बता सकते।
इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक लफ्जी जंग छिड़ी हुई है। आगे ये कहते हैं कि इकहत्तर की जंग हमें बताती है कि मज़हब की बुनियाद पर आ, पाकिस्तान का वजूद में आना एक गलती थी, क्योंकि पाकिस्तान तो एक मज़हब के नाम पर बना लेकिन पाकिस्तान एक नहीं रह सका। और उनकी इस तकरीर में वाज़े तौर पर झलक नज़र आती है कि मुस्तकबिल में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस और बीजेपी का जो गठजोड़ है भारतीय जनता पार्टी का, ये मुस्तकबिल में पाकिस्तान के लिए किस किस्म की मुश्किलात खड़ी कर सकता है।
हेलो फ्रेंड्स, APNA HINDUSTAN NEWS में आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर पाकिस्तानी मीडिया में Sajid Tarar बता रहे हैं कि हमने 600 अरब रुपए इकट्ठा करके आईएमएफ को देना है और इस समय आईएमएफ में गीता गोपीनाथ जो भारतीय मूल की हैं, चीफ इकोनॉमिस्ट हैं और इससे पता चल जाता है कि ये भारत कितना आगे जा चुका है। और हमारे यहाँ पर ग्वादर में प्रदर्शन चल रहे हैं, हज़ारों लोग सड़कों पे, जिसमें औरतें और बच्चे हुए। ये हाल कर दिया हमने पाकिस्तान का। और अगले वीडियो में पाकिस्तानी मीडिया बता रही है Rajnath Singh ने ऐसा बयान दिया जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में इस समय खलबली मची हुई है। उन्होंने कहा कि Rajnath Singh ने अपने बयान में 1971 का जिक्र किया जबकि bangladesh बना था। उसके बाद तो पाकिस्तानी मीडिया की मिर्ची लगी और पाकिस्तानी मीडिया इस समय गुस्से में और कह रही है भारत और bangladesh मिलकर हमारे खिलाफ दुश्मनी निकाल रहे हैं। आइए फ्रेंड्स इस वीडियो को देखते हैं।
सर बड़ा हंगामा है यहाँ पे।
THANK YO छह छह सौ अरब रुपया इन्होंने इकट्ठा आईएमएफ के लिए करना है। ये वही आईएमएफ है जहां अगले दिन आप आपने उनकी इनविटेशन पे आप नहीं पहुंचे, वॉशिंगटन आपने आ, आपने समिट रिफ्यूज की। ये वही आईएमएफ है जहां इस वक्त गीता गोपीनाथ जो है वो डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर बन चुकी है आईएमएफ की। ये वही आईएमएफ है, ये वॉशिंगटन डीसी में इसका ऑफिस। मैं आपको इतला ये देना चाहता हूं, आप जो इस वक्त कम्युनिज्म की तरफ ट्रेवल कर चुके हैं, आप जा चुके हैं चाइना के साथ, आप बिल्कुल खड़े हो चुके हैं। आपको मैं बताना चाहूंगा, आपको विड्रॉ करना चाहिए आईएमएफ पैकेज अपना। उसकी वजह यह है कि you have sent the signal to the world कि आप you are not you are not aligned with the western civilization, you are you are aligning with China. आप उनके आप उनके साथ uh, uh, जाना चाहते हैं, आप उनके पास। मैं यहाँ पे आरजू एक मैं क्योंकि I am American Pakistani, मुझे 2016 में एक अमेरिकन डिप्लोमेट ने एक बात कही थी, उसने कहा था अपने अपने पाकिस्तानी दोस्तों को समझाने की कोशिश करो, अमेरिका जब भी देता है एड देता है, ग्रांट देता है, चाइना जब भी देता है कर्जा देता है और ऐसी टर्म्स पे देता है जो आप अपनी आवाम को नहीं बता सकते और आप नहीं बताते आज तक भी जो भी आपने जो कुछ कर रहे हैं। आपकी दूसरी एटीएम, आपकी नेशनल एटीएम इस वक्त आपकी सी पैक है। सी पैक का एहतसाब जब तक आप नहीं करेंगे, आप मेरा मकसद ये बड़ा नुकसानदेह होगा। और, और
सर चाइना के आगे कैसे निकलेंगे ये? चाइना के साथ तो इन्होंने आपको पता है मोटरवेज भी दी हुई है, बिल्डिंग तक गिरवी है, सब कुछ, एयरपोर्ट्स उनके पास है, उनसे कैसे निकल सकते हैं ये?
वो नहीं निकल सकते। जिस तरीके से आपने बड़ी खूबसूरती के साथ ग्वादर के बाद आपने प्लेट में रख के कराची दे दिया, किसी असेंबली से आपने पूछने की कोशिश नहीं की, कोई पब्लिक कंसेंसस आपने लेने की कोशिश नहीं की उस पर।
हम्म।
आपने कितनी खूबसूरती के साथ आप किस तरीके से पाकिस्तान को बेचते हैं, जिस तरह प्रॉपर्टी डीलर इस्लामाबाद में आपको मकान दिखाता है।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और अभी लग यही रहा है कि आगे कुछ फ्यूचर इनको नजर नहीं आ रहा। सर जो टीएलपी है उसके साथ भी इन्होंने हाथ मिला लिया और अब उनको भी नेक्स्ट इलेक्शन में पंजाब से वो खड़ा कर रहे हैं, बल्कि इस उन्होंने शुरू कर दी है अपनी जो एक्टिविटीज हैं, वो साद रिजवी ने शुरू कर दी है। तो इस तरह के लोगों को अगर ये आगे लाएंगे तो कहाँ जाएंगे? लेकिन सर साथ साथ हम बलूचिस्तान को अगर देखें, ग्वादर में बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है, बहुत लोग बाहर निकल आए हैं और उसको आप किस तरह से देखते हैं कि क्यों वो परेशान है जॉब्स के लिए और सब चीजों के लिए ग्वादर के लोग?
देखिए आरजू, उसके अंदर उनके पांच मुतालबात हैं। उनके सबसे पहला मुतालबा ये था, ये जो चाइनीज ट्रेलर उनके एरिया में आके अंदर फिशिंग करते हैं और उनको बाकायदा आपने लाइसेंस दिए हैं। मैं गारंटी कर देता हूं वो भी आपका, आप जिस बंदे ने वो डिसीजन लिया होगा या उसने पैसे लिए या उसका वो इंटरेस्ट होगा उसके पीछे। आपने इतना उस मैटर को इतना छुपा दिया है, किसी आपके इस वक्त चैनल उसको बिल्कुल कवर नहीं कर रहे थे। मैंने अगले दिन एक रिपोर्ट देखी जिसमें किसी ने ड्रोन से बताया तो लोग एक ठाठे मारता समुद्र था लोगों का, और मैं हैरान था कि बच्चे और औरतें भी सड़क पे निकल आई हैं, बेचारे बिल बुला रहे हैं।
हम्म।
इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक लफ्जी जंग छिड़ी हुई है। इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर हैं Rajnath Singh, उन्होंने Rajnath Singh ने क्या कहा, पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने जवाब में क्या कहा, मैं आपके सामने रखूंगा इस वीडियो में। लेकिन ये मामला जो है वो इस वक्त थमता हुआ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि अगले दो रोज़ भी जिस किस्म की मैसेजिंग इंडिया और bangladesh की जानिब से की जानी है उसके ऊपर ज़ाहिर है कि पाकिस्तान रिएक्ट करेगा। 1971 आपको मालूम है कि पाकिस्तान की तारीख़ का एक ऐसा बाब है जिसको कोई भी पाकिस्तानी नहीं भुला सकता। 16 दिसंबर 1971 जिस वक्त मगरबी पाकिस्तान और मशरकी पाकिस्तान अलहदा हुए, जिस तरीके से इंडिया ने साजिश की, जिसने आज तक पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं किया, और उनकी इस तकरीर में वाज़े तौर पर झलक नज़र आती है कि मुस्तकबिल में राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ आरएसएस।
और बीजेपी का जो गठजोड़ है भारतीय जनता पार्टी का, ये मुस्तकबिल में पाकिस्तान के लिए किस किस्म की मुश्किलात खड़ी कर सकता है, इनके अज़ाइम, इनके तेवर वाज़ेह नज़र आते हैं। फिर पाकिस्तान ने इसके ऊपर क्या जवाब दिया, मैं आपको थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड पर के तौर पर बता दूं कि 50 साल मुकम्मल हो रहे हैं इस साल, और इस साल मुख्तलिफ़ तकरीबात जो हैं उनका इनकाद इंडिया और bangladesh की तरफ किया गया, आ, की जानिब से किया गया। इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है as a year of victory, एक साल पूरा मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ़ दिन जो हैं वो उसमें इन्होंने मुख्तलिफ़ इवेंट्स किए। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी मार्च के महीनों में उन्होंने bangladesh का दौरा किया, इसी सिलसिले में तकरीबात हुई, वहाँ पर भी उन्होंने जिस किस्म की गुफ्तगू की। और आपको पहले बता देता हूँ कि Rajnath Singh ने क्या कहा, पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा ने इसके ऊपर क्या जवाब दिया। और ये जो लफ्ज़ी जंग है ये आने वाले दिनों में भी इस वजह से चलती रहेगी कि अब 16 दिसंबर को 15, 16, 17 इन तीन दिन जो इंडिया के प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, वो अपने जो स्टेट मिनिस्टर फॉर education है उनके साथ मौजूद होंगे bangladesh में। और हसीना वाजिद, ज़ाहिर है कि आपको मालूम है कि वो खातून है, वो किस कदर नफ़रत रखती है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। ये मामला आगे बढ़ेगा। Rajnath Singh ने जो काम किया, Rajnath Singh जो इंडिया गेट है दिल्ली में, वहाँ पर खड़े हुए थे, तकरीब का इनकाद हुआ, जिस तकरीब जो है वो स्वर्णिम विजय पर्व के नाम से जो है ये तकरीब तकरीबात जो है वो उनका इनकाद हो रहा है। उसमें उन्होंने कहा क्या, उन्होंने कहा कि ऐतिहासिक गलती थी, यानी कि एक हिस्टोरिकल मिस्टेक थी। ये बात पहले तो ये सबसे पहले ये वाज़ेह कर देती है कि इंडिया जो है वो मुल्क है जो पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं करता। तो जब आप किसी मुल्क के वजूद को तस्लीम नहीं करते, और ये स्टेटमेंट जो है ये कोई आम स्टेटमेंट नहीं है, आ, जो अंडू करने की बात करते हैं कि we will undo the partition, कि हम ये ख़त्म करेंगे, पाकिस्तान जो है वो आ, बनना एक बहुत बड़ी गलती थी। ये बीजेपी के लीडर्स की तरफ से अब तवातर के साथ और आरएसएस की जो लीडरशिप है आ, उनकी तरफ से इस किस्म की स्टेटमेंट्स जो है वो अब अक्सर जो है वो तवातर के साथ सुनने में आ, आती हैं। Rajnath Singh कहते हैं कि इकहत्तर की जंग इस बात का सबूत है कि इंडिया की मजहबी बुनियादों पर तकसीम एक तारीख़ी यानी कि ऐतिहासिक गलती थी, और इस उस दिन से आज तक पाकिस्तान इंडिया के ख़िलाफ़ प्रॉक्सी जंग लड़ रहा है, यानी कि ऐतिहासिक गलती आप उसे मानते हैं, पाकिस्तान के वजूद को आप तस्लीम नहीं करते, और आप ये क्लेम भी करते हैं कि आ, पाकिस्तान प्रॉक्सी जंग लड़ रहा था। भारत, इनका बयान मैं आपको क्विकली बता दूं, ये आगे जो है वो वहाँ पर खड़े होकर इन्होंने कहा कि इकहत्तर की जंग से सबक मिलता है कि इंडिया की मुसल्लह अफवाज के दरमियान बाहमी इश्तराक कितना ज़रूरी है। आगे ये कहते हैं कि इकहत्तर की जंग हमें बताती है कि मज़हब की बुनियाद पर आ, पाकिस्तान का वजूद में आना एक गलती थी, क्योंकि पाकिस्तान तो एक मज़हब के नाम पर बना, लेकिन पाकिस्तान एक नहीं रह सका। उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद से अब तक पाकिस्तान हमारे ख़िलाफ़ एक प्रॉक्सी जंग लड़ रहा है। पाकिस्तान इंडिया को तोड़ना चाहता है और उसके लिए दहशत गर्दी और भारत मुखालिफ सरगर्मियों को फ़रोग़ दे रहा है। इंडियन अफवाज ने उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के इरादे खाक में मिलाए और अब हमारी बहादुर अफवाज दहशत गर्दी का भी ख़ात्मा करेंगी। हमने आमने सामने की जंग भी जीती और प्रॉक्सी जंग भी जीतेंगे। अच्छा।